15 November की रात करीब साढ़े ग्यारह बजे नई Delhi में रहने वाले Shivam Sharma और Kusum Rajput drive पर गए थे। Shivam Hyundai i-20 गाड़ी चला रहा था। दोनों की उम्र 20 से 29 साल के बीच है। Shivam तेज गति में था और बैरिकेड को तोड़कर rashtrapati bhavan में घुस गया। Rashtrapati bhavan के अंदर मौजूद सुरक्षाकर्मी हैरान रह गए और उन्होंने तुरंत रोका। गार्ड ने Shivam को खिड़की नीचे करने के लिए कहा और उसे कुछ सवाल पूछे। गार्ड ने देखा कि Shivam और उनकी प्रेमिका Kusum दोनों भी नशे में थे। नशे में धुत Shivam ने कहा कि वह अपनी गर्लफ्रेंड को drive पर ले जाना चाहता था। दोनों को गिरफ्तार कर 14 दिन के लिए जेल भेज दिया गया है। प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है और उन्हें कड़ी सजा मिलेगी। ऐसा इसलिए है क्योंकि rashtrapati bhavan एक बहुत ही हाई प्रोफाइल क्षेत्र है और राजनेताओं, पत्रकारों या सरकार द्वारा आमंत्रित लोगों को छोड़कर किसी को भी अंदर प्रवेश करने की अनुमति नहीं है।